केतन जैसे ही पल्लवी को उठाने के लिए झुका, पल्लवी ने उसका हाथ रोकते हुए कहा, बहुत अच्छा तोहफा दिया है तुमने शादी का। पल्लवी के मुंह से ऐसी बात सुनकर केतन हैरान था। उसे उम्मीद नहीं थी कि उसके घर वाले पल्लवी के साथ ऐसा बर्ताव करेंगे। उसे बहुत शर्मिंदगी महसूस हुई। उसने पलटकर गुस्से से सरिता की तरफ देखा।
आज जो आपने पल्लवी के साथ किया वो दोबारा नहीं होना चाहिए। वो मेरी पत्नी है, प्यार करता हूं मैं उससे, और अगर अब किसी ने भी उसकी बेइज्जती करने की कोशिश करी तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा।
अच्छा बेटा, आज इस दो कौड़ी की लड़की के लिए अपनी माँ को आंख दिखा रहे हो? हाँ भाई, आपको ममा से ऐसे बिहेव नहीं करना चाहिए, वो भी इस लड़की के लिए।
बस छोटी हो छोटी ही रहो।
केतन ने पल्लवी की तरफ देखा और कहा, केतन पल्लवी को घर के अंदर ले जाने लगा कि तभी उसके सामने अनुपम आकर खड़ा हो गया।
चलो पल्लवी। ये लड़की मेरे घर के अंदर नहीं आएगी।
पल्लवी वहां जो कुछ भी हो रहा था उसे चुपचाप देख सुन रही थी, मानो उसे कोई फर्क ही ना पड़ रहा हो। केतन अनुपम को हैरानी से देखने लगा।
ये मेरा घर है और यहाँ वही लोग रहेंगे जिन्हें मैं यहाँ देखना चाहता हूँ। तो ठीक है, अगर ऐसी बात है तो मैं आपकी बात का पूरा सम्मान करूंगा। पल्लवी इस घर में नहीं आएगी।
सरिता, आयशा और अनुपम के चेहरे पर एक मुस्कान आ गई। केतन ने पल्लवी का हाथ पकड़ा और वहां से जाने लगा। उसे ऐसा करते देख अनुपम कंफ्यूज हो गया।
तुम कहाँ जा रहे हो केतन? आप ही ने तो कहा कि पल्लवी इस घर में नहीं आएगी, तो अगर मेरी बीवी यहाँ नहीं रहेगी तो मैं यहाँ कैसे रह सकता हूँ?
केतन की बात सुनकर तीनों हैरान थे।
ये तुम क्या कह रहे हो? मुझे जो कहना था मैंने कह दिया।
अनुपम, मैं अपने बेटे के बिना नहीं रह सकती। कैसे भी करके उसे रोको, फिर चाहे उसके लिए तुम्हें इस लड़की को भी इस घर में रखना पड़े तो रखो, पर मैं अपने बेटे को कहीं नहीं जाने दूंगी। केतन पल्लवी का हाथ पकड़कर जा रहा था कि तभी अनुपम ने उसे रोका।
रुको केतन, तुम कहीं नहीं जाओगे और और ये लड़की भी इस घर में रह सकती है।
ये कहकर अनुपम वहां से चला गया। सरिता और आयशा ने पल्लवी को नफरत से देखा और वो भी वहां से चली गई। केतन पल्लवी को अपने रूम में लेकर आया। पल्लवी ने एक नजर केतन के आलीशान कमरे में घुमाई और एक तंज भरी मुस्कान उसके चेहरे पर आ गई।
पल्लवी, जो कुछ भी बाहर हुआ उसके लिए मैं तुमसे माफी मांगता हूँ। जल्दी सब तुम्हें समझ जाएंगे और अपना लेंगे।
पल्लवी ने केतन की तरफ देखा और कहा, माफी? किस बात की माफी मांग रहे हो? या यूं कहो कि किस किस बात की माफी मांगोगे तुम?
मैं जानता हूँ पल्लवी कि तुम मुझसे नाराज।
पल्लवी उसे बीच में रोकते हुए बोली, नाराज? मैं तुमसे क्यों नाराज होंगी? केतन उसकी तरफ देखने लगा। तुम मेरे हो कौन? ना तुम मेरा परिवार, ना ही मेरा तुमसे कोई रिश्ता है। मेरे लिए तुम सिर्फ एक अजनबी हो जिसके साथ मुझे मजबूरी में रहना पड़ रहा है। प्यार, नाराजगी, ये सब जज्बात उनके लिए होते हैं जो आपके लिए कुछ मायने रखते हो, और तुम तुम मेरी नजरों में कुछ नहीं हो। केतन बस चुपचाप उसकी कही बातें सुन रहा था।
शादी करनी थी ना तुम्हें मुझसे, और तुमने कर भी ली, पर तुम मुझे कभी पा नहीं पाओगे, कभी नहीं। तुम्हें अपनी जिद पूरी करने के लिए जो कुछ भी करना था आज तक तुमने किया और पूरी कर ली। इससे ज़्यादा अब तुम और क्या ही करोगे? अब मेरी बारी है। तुम्हें हर दिन मुझे अपनी नज़रों के सामने देखोगे और मेरी हालत देखकर रोज खुद जलील होगे। मैं तुम्हें हर दिन हर पल जलील करूँगी। केतन के पास शब्द नहीं थे पल्लवी की किसी बात को काटने के लिए। पल्लवी के मुँह से निकला हर शब्द केतन के दिल को चीर रहा था। वो बिना कुछ कहे वहाँ से चला जाता है। पल्लवी नफरत भरी निगाहों से उसे जाते हुए देख रही थी। कमरे से बाहर आकर केतन अमन और पारुल के कॉलेज में फ़ोन करता है।
हेलो, मैं केतन बोल रहा हूँ। हाँ सर, बताइए, मैं आपके लिए और क्या कर सकता हूँ? पारुल और अमन को जो आपने कॉलेज से एक्सपेल किया था, उन्हें अभी इसी वक्त कॉलेज वापस बुलाइए। पर सर, आपके कहने पर ही तो मैंने उन्हें कॉलेज से निकाला था और अब मैं ही उन्हें वापस बुला रहा हूँ। ठीक है सर।
केतन ने उनका फ़ोन काटकर मालती को फ़ोन मिलाया। आनंद हॉस्पिटल के बेड पर बैठकर खाना खा रहे थे। पारुल अपने हाथों से उन्हें खाना खिला रही थी कि तभी वहाँ मालती आती है। उसे वहाँ देखकर पारुल और आनंद चौंक गए। अरे मालती आंटी, आप यहाँ? हाँ बेटा, भाई साहब, ये सब कैसे हो गया?
जो होना होता है वो हो ही जाता है। भाभी जी, आप बताइए, आपका यहाँ कैसे आना हुआ?
मैं आप सबको आपके घर वापस ले जाने आई हूँ। मालती की बात सुनकर पारुल और आनंद थोड़ा हैरान हुए। जानती हूँ कि आप लोगों को अजीब लग रहा होगा, पर फिर भी मुझे वो फैसला ना चाहते हुए भी लेना पड़ा था। लेकिन अब सब ठीक है, प्लीज़ अपने घर वापस चलिए।
उसकी कोई ज़रूरत नहीं है। जिस वक्त आपने इन लोगों को रात बेरात घर से जाने को कह दिया था, तब आपको इनकी चिंता नहीं हुई कि ये लोग कहाँ जाएँगे और अब आप इन्हें लेने आई हैं।
मालती की नज़रें झुक गई।
अब ये लोग आपके साथ कहीं नहीं जाएँगे, बल्कि मेरे घर जाएँगे।
नहीं अंशुल बेटा, हम भाभी जी के साथ अपने घर ही जाएँगे।
पर अंकल,
इन्होंने ऐसा क्यों किया था, उसकी वजह हम सब जानते हैं। जिस तरह हम मजबूर थे, उसी तरह ये भी मजबूर थी। ऐसा नहीं है कि इन्होंने हमारे लिए कभी कुछ नहीं किया। बहुत बार इन्होंने हमारी मदद की है, इसीलिए हम अपने घर ही जाएँगे।
आनंद के मुँह से ऐसी बात सुनकर मालती की आँखें भर आई और वो आनंद को धन्यवाद कहकर वहाँ से चली गई। तभी वहाँ अमन आया और उसे पारुल और सबको बताया कि उन दोनों को कॉलेज वापस बुला लिया गया है। कुछ ही वक्त में उन लोगों की ज़िंदगी नॉर्मल होने लगी थी। बस अगर किसी की ज़िंदगी पूरी तरह से बदली थी तो वो थी पल्लवी। पल्लवी अपने कमरे में बैठे जो कुछ भी हुआ उसके बारे में सोच रही थी। तभी वहाँ सरिता और आयशा आ गई। पल्लवी बेड पर बैठी हुई थी। उसे देखकर सरिता बोली, कैसा लग रहा है इतने मखमली बिस्तर पर बैठकर लड़की, हाँ? सरिता की बात सुनकर पल्लवी खड़ी हो गई।
अरे अरे, क्या हुआ आया? खड़ी क्या हो गई? बैठो बैठो, पूरे मजे लो। इस ऐश और आराम के लिए तो तुमने केतन को फंसाया है, तो अपना मकसद तो पूरा कर लो। मामा, ये गरीब लोग कितने चंट होते हैं ना, इसकी शक्ल तो देखो कितनी भोली लगती है, और कैसे भाई को फंसा लिया। अरे बेटा, अपनी इन शक्ल का ही तो ये लोग खाते हैं, इस बनावटी भोलेपन पर ही तो अमीरजादे अपना दिल हार बैठते हैं। सरिता पल्लवी के थोड़ा करीब आकर बोलती है, लेकिन तुम इस गलतफहमी में मत रहना कि मेरे बेटे का फायदा उठा लोगी और उसे अपने इशारों पर नचाओगी। उसके पीछे उसकी माँ खड़ी है, और गलती से भी इस महल को अपना घर मत समझ लेना, क्योंकि बहुत जल्द मैं तुम्हें यहाँ से रवाना कर दूंगी। चलो आयशा। ये कहकर सरिता और आयशा वहां से चली गई। पल्लवी की आंखों में आंसू थे। वो भले ही गरीब थी, पर अपने पैरों पर खड़ी एक आत्मनिर्भर लड़की थी। उसने आज तक अपने लिए ऐसी बातें किसी के मुंह से नहीं सुनी थी। रात हो गई थी। अनुपम, सरिता और आयशा डाइनिंग टेबल पर खाना खाने बैठे थे, तभी वहां केतन आता है। आओ केतन, खाना लग गया है, खा लो।
हाँ, मैं बस अभी पल्लवी को लेकर आता हूँ।
ये कहकर केतन कमरे में पल्लवी को बुलाने चला गया। ओ गॉड, ये भाई ही है, ये तो उस लड़की के गुलाम बन गए हैं। केतन पल्लवी को लेकर डाइनिंग रूम में आ गया और उसके लिए एक चेयर खिसकाई। पल्लवी उसे देखने लगी और उस पर बैठने के लिए आगे बढ़ी कि तभी आयशा बोली, मम्मा, ये हमारे साथ बैठकर खाना खाएगी। खा लेने दो बेटा, ये भी क्या याद रखेगी कि अपनी महंगी कुर्सी पर बैठकर चांदी की थाली में छप्पन भोग खाने को मिल गए। पल्लवी एक बहुत सेल्फ रिस्पेक्ट वाली लड़की थी, उसके लिए ऐसी बात एकदम नागवार थी। वो वहां से हट गई। दूर किचन के पास जमीन पर बैठकर घर के सारे सर्वेंट्स खाना खा रहे थे। पल्लवी उनके पास गई और बोली, अगर आप लोगों को कोई परेशानी ना हो तो क्या मैं यहाँ बैठकर आपके साथ खाना खा सकती हूँ? नौकरों को कोई जवाब समझ नहीं आ रहा था। वो उस घर की बहू की पूछी गई इस बात का क्या जवाब दे। पल्लवी उनके पास जाकर बैठ गई और उन्हीं के बर्तनों में उनका बनाया खाना निकाल कर खाने लगी। पल्लवी की इस हरकत से अनुपम, सरिता, आयशा सब हैरान थे। केतन ने गुस्से से सरिता की तरफ देखा और पल्लवी के पास आया।
पल्लवी, ये तुम क्या कह रही हो? उठो यहाँ से और वहां हमारे साथ बैठकर खाना खाओ चलकर।
क्यों, यहाँ बैठकर खाना खाने में क्या प्रॉब्लम है? और वैसे भी जिस जगह पर छप्पन भोग हो पर सम्मान ना हो, उस जगह का अन्न मेरे गले से नीचे नहीं उतर सकता। मेरे लिए ये सूखी रोटी उस व्यंजन से बहुत ज्यादा स्वाद भरी है। पल्लवी वो रोटी सब्जी केतन के सामने खाने लगी। केतन को पल्लवी के ऐसे नौकरों के बीच में बैठकर खाना बहुत बुरा लगा। दूसरी तरफ आयशा सरिता से बोली, कितनी औकड़ है ना इसमें। अरे बेटा, सब नाटक है, पैसे की खनक के आगे देखना, अभी कुछ ही दिनों में इस, इसका असली चेहरा दिख जाएगा। केतन बिना खाना खाए वहां से चला गया। पल्लवी भी खाना खाकर अपने कमरे की तरफ जाने लगी कि तभी सरिता उसे रोकते हुए बोली, खाना तो तुमने नौकरों के साथ खा लिया, बर्तन धोने में औनी बिरादरी वालों का साथ नहीं दोगी क्या? हमारे खाए हुए बर्तन टेबल पर रखे हैं, उन्हें वहां से उठाओ और धोकर उनकी जगह पर लगा दो। और इतने महंगे बर्तन हैं, देखकर उन्हें चुराने की कोशिश बिल्कुल मत करना। मैं कल सारे बर्तन गिनूंगी। हाँ।
ये बोलकर सरिता आयशा के साथ वहां से चली गई। पल्लवी टेबल से उन लोगों के खाए सारे झूठे बर्तन उठाकर किचन में ले गई और उन्हें धोने लगी। उसे ऐसा करता देख एक नौकर बोला,
अरे बहू, आप रहने दीजिए, हम कर देंगे।
उसकी कोई जरूरत नहीं है, मैं करती हूँ ना। काफी वक्त बाद जब पल्लवी कमरे में नहीं आई तो केतन उसे बाहर देखने गया। वो उसे किचन में ऐसे बर्तन धोते देख हैरान रह गया और उसके पास आया।
ये तुम क्या कर रही हो पल्लवी?
देख नहीं रहे, बर्तन धो रही हूँ। मालकिन ने ऑर्डर दिया है कि सारे बर्तन धोकर लगा दूं और कुछ भी चोरी ना करूं, कल वो आकर गिनेंगी। केतन को सरिता पर बहुत गुस्सा आया और वो उनके पास जाने लगा। कहाँ जा रहे हो? अपनी माँ से लड़ने? कोई जरूरत नहीं है उसकी। तुम्हें देखकर मैं समझ गई थी कि तुम्हारे घर के लोग कैसे होंगे। तुम में और उनमें कोई ज्यादा फर्क नहीं है। वैसे भी शादी करके लाए हो ना मुझे इस आलीशान महल में, तो उसी का सुख भोग रही हूं मैं। केतन को पल्लवी की बातें बहुत चुभ रही थी। उसकी हर एक बात उसे शर्मिंदा कर रही थी और उसकी करनी का एहसास दिला रही थी। क्या पल्लवी अपने साथ होते अत्याचार को कभी रोकेगी या केतन को सबक सिखाने के लिए सब सहती रहेगी? क्या केतन पल्लवी की माफी कभी पा पाएगा? आगे की कहानी जानने के लिए देखते रहिए विवाह एक अटूट बंधन कहानी का अगला भाग सिर्फ अपने चैनल love city पर। Thanks for watching.